Clause, clauses, definition, types and example. हम लोग आज CLAUSE, क्लॉजेस के बारे में पढ़ेंगे कि ये GRAMMAR का, ENGLISH GRAMMAR का कौन सा हिस्सा है, इसका पर्पस क्या है। What is clause and why do we study clause, उसके क्या प्रकार हैं। CLAUSE को हिंदी में बड़ा स्पष्ट है, उपवाक्य कहते हैं। क्या कहते हैं? उपवाक्य। सो CLAUSE के अर्थ को, उसके प्रकारों को और उदाहरणों के साथ of course we will some do some practice, और आज ही हम इसको पूरा समझने की कोशिश करेंगे फ्रॉम बिगिनिंग टू एंड। देखा जाए तो एक्सरसाइज करते हुए CLAUSE बहुत बड़ा दायरा ले सकता है, बहुत लंबा इसका वास्ट कवरेज हो सकता है। But we will go for example of every type, one और two examples of every type in order to understand it, and we expect that you will practice it after you go through, after you understand this lecture, and you will practice it at home कि CLAUSE है क्या। और identification of clause is important कि CLAUSE को पता लगाना, CLAUSE जो है वो एक वाक्य का एक हिस्सा होता है, तो पता लगाना कि CLAUSE कौन सा है इसमें। एक तो वाक्य हुआ प्लेन सेंटेंस जिसको हम बोलते हैं, उसी में कहीं CLAUSE भी रहते हैं। तो CLAUSE is a basically a group of words. क्या है? A group of words, right? What is a sentence? A sentence is a group of words written in a particular order which has a subject and a verb. एक खास क्रम में लिखा हुआ शब्दों का भंडार जिसमें एक सब्जेक्ट हो, एक कर्ता हो और एक क्रिया हो, एक्शन हो, वर्ब हो। Action and time that shows verb. तो समय को बताता हुआ कार्य हो। जहां तक CLAUSE की बात है, उपवाक्य की बात है, वह भी ग्रुप ऑफ वर्ड्स ही है और उसमें भी ये दोनों आते हैं। तो एक सेंटेंस के अंदर CLAUSE हो सकता है, and for that matter every complete sentence is a clause by itself. लेकिन कई तरह के CLAUSE हैं। A clause contain only one subject and only one verb. ये बहुत ज़रूरी है। हम लोग कई बार वाक्य बनाते हैं, कई बार ज़रूरत पड़ती है आ, कई वाक्यों को बोलने की, ए, एक ही साथ हम दो तीन वाक्य बोलते हैं और एक दूसरे को जोड़ते हुए बोलते हैं।
राम जो कि बहुत सुंदर लड़का है वह पढ़ाई में कमज़ोर हो गया। अब मैंने राम पढ़ाई में कमज़ोर हो गया है और राम सुंदर लड़का है दो बोल दिया, और वाक्य तो एक ही बनाया, राइट। सो ऐसा जो जोड़ के वाक्यों के अंदर वाक्य, वो क्लॉजेज हैं, और हर CLAUSE का एक अपना वर्ब होगा और हर CLAUSE का अपना एक सब्जेक्ट होगा। So a clause contains only one verb and only one subject. ये जरूरी नहीं कि CLAUSE का सब्जेक्ट हर बार रहे, कई बार वो दिखाई नहीं देता। कई बार CLAUSE का सब्जेक्ट, वर्ब का सब्जेक्ट जो है ये नहीं रहता कई बार। But the verb must be apparent and distinguishable, लेकिन वर्ब दिखना चाहिए। यानी यदि एक सेंटेंस के अंदर दो CLAUSE हैं तो जरूरी नहीं है कि दोनों CLAUSE के लिए एक एक सब्जेक्ट अलग-अलग दिखाई दे, पर जरूरी क्या है कि दोनों CLAUSE के लिए वर्ब जरूरी हो, दोनों CLAUSE के लिए वर्ब जरूरी हो। In other word, a clause is a group of words which includes a subject and a verb. A clause contains only one verb and one subject. The last is the subject of a clause can be hidden, may not be visible all the time, but the verb must be apparent, दिखना चाहिए। Apparent मतलब दिखाई देना चाहिए, and distinguishable और अंतर किया जा सके, एक वर्ब को दूसरे वर्ब से अंतर किया जा सके, उसे कहते हैं डिस्टिंग्विशेबल। डिस्टिंग्विश करना, अलग-अलग करना, अंतर करना, अंतर बताना। So have you understood children what is a clause? Now we come to the next point. ये जानने के बाद कि CLAUSE क्या है, ग्रुप ऑफ वर्ड्स। अब हम आते हैं कि एक CLAUSE के बारे में थोड़ा और आगे बढ़ते हैं। In other word, a clause is a group of words, पहली बात। दूसरी बात, it has a subject and a predicate. Predicate आप जानते हैं, ये शब्द बहुत पहले से GRAMMAR में हम पढ़ रहे हैं कि what is a predicate, object, and it has a complex compound sentence and functioning as a member of a complex compound sentence. ये इसकी परिभाषा। एग्जाम्पल, एक उदाहरण चलिए देते हैं। आपको लग रहा होगा ये आ, थोड़ी बात कहीं कठिन लग रही है, तो चलिए एक उदाहरण के आधार पर चलते हैं। पहला उदाहरण है आई ग्रेजुएटेड लास्ट ईयर। इसमें सब्जेक्ट क्या है? आई।
और वर्ब क्या है? ग्रेजुएटेड। एक वर्ब है, एक सब्जेक्ट है, तो ये क्या हुआ? एक clause. It is a clause, a sentence but one clause. यदि CLAUSE की भाषा में बोलें तो इसमें एक CLAUSE है, क्योंकि एक वर्ब है और एक सब्जेक्ट है। Is it clear? So I graduated last year, that is one sentence clause, right? या one clause sentence, better would be one clause, single clause sentence. ये सेंटेंस है, ये ख्याल रखेंगे, इट इज ए सेंटेंस, पर कैसा सेंटेंस? जिसमें एक ही CLAUSE है, और एक ही CLAUSE है का मतलब उसमें एक सब्जेक्ट है और एक ऑब्जेक्ट है, एक वर्ब है। अब देखिए दूसरा वाक्य, When I came here I saw him. When I came here I saw him. जब मैं यहाँ आया तब मैंने उसे यहाँ देखा, तब मैंने उसे देखा। जब मैं यहाँ आया तब मैंने उसे देखा। तो एक हो गया जब मैं यहाँ आया, और दूसरा हो गया तो मैंने उसे देखा। एक में क्रियाएं कितनी हो गई एक सेंटेंस में? कहने को तो ये पूरा एक सेंटेंस है, क्योंकि पूर्ण विराम नहीं लगा है, फुल स्टॉप नहीं है, केवल कॉमा है, तो सेंटेंस तो एक है, पर वर्ब कितने हो गए? दो। और वर्ब दो हो गए और इसके साथ ही साथ सब्जेक्ट भी दो हो गए। सब्जेक्ट कौन कौन से? एक तो आई और दूसरा हिम। और वर्ब कौन कौन से दो हो गए? केम एंड सॉ। ऐसा सेंटेंस जिसमें दो CLAUSE हों उसे कहेंगे टू CLAUSE सेंटेंस। पहला वाला था वन CLAUSE सेंटेंस, दूसरा हुआ टू CLAUSE सेंटेंस। अब और आगे बढ़ते हैं। ये वाक्य तो हम समझ गए ना, टू CLAUSE सेंटेंस बहुत कॉमन है। दो वाक्य, दो, दो, दो छोटे छोटे वाक्यों को जोड़ के एक मीनिंग निकालते हुए एक वाक्य बनाते हैं, एक वाक्य बनाते हैं, तो वाक्य के अंदर होता है CLAUSE. अब देखिए एक थ्री CLAUSE सेंटेंस क्या है, तीन CLAUSE कैसे बनते हैं। When I came here I saw him, when I came here I saw him and I greeted him. मैं जब यहाँ आया मैंने उसे देखा और उसका अभिवादन किया, उसे नमस्ते किया, उसे हेलो बोला। मैं जब यहाँ आया तो उसे देखा तो उसे अभिवादन किया। तीन, तीन टुकड़ों में है। अब देखिए इसमें तीन तीन वर्ब हैं, came, saw and greeted. Greet करना मतलब अभिनंदन करना, अभिवादन करना, हेलो बोलना, नमस्ते करना।
और सब्जेक्ट कितने हैं? I saw, आई एक, हिम दूसरा। So this is called three clause sentence. और ये तीन CLAUSE को मिलाकर एक वाक्य पूरा बन रहा है। एक वाक्य स्वयं में मीनिंग पूरा होता है, एक वाक्य स्वयं में पर्याप्त होता है। तो यदि मैं पूरा बोलता हूं, यदि हम पहले वाक्य को थोड़ा सा बदल दें और उसमें मैं कहूं I came here, तो वो भी एक CLAUSE हो गया, one clause sentence, I came here. उसको आगे बढ़ाता हूं, when I came here I saw him, two clause sentence. तीसरा हो गया when I came here I saw him and so I greeted him, और he greeted me, he greeted me. देखिए कैसे one clause, two clause, three clause है, तो तीनों सेंटेंस तीनों कंप्लीट हैं, क्योंकि एक सेंटेंस के लिए ज़रूरी क्या है, उसमें सब्जेक्ट होना चाहिए और उसमें वर्ब होना चाहिए, क्रिया होनी चाहिए। पहले सेंटेंस में भी है, दूसरे में एक से ज़्यादा है, तीसरे में दो से ज़्यादा है। तो सेंटेंस तो तीनों हैं, पर एक वन वर्ब CLAUSE है, एक वन दूसरे टू सेंटेंस CLAUSE है, टू CLAUSE सेंटेंस है, और तीसरा थ्री CLAUSE सेंटेंस है। तो CLAUSE, अच्छा हम थोड़ा और आगे बढ़ते हैं। यदि मैं थ्री CLAUSE सेंटेंस लूं और उसमें बोलूं when I came here, तो इसका एक टुकड़ा मैंने ले लिया इस सेंटेंस का, when I came here, इसमें क्या है, सब्जेक्ट भी है और वर्ब भी है, लेकिन क्या कुछ मीनिंग निकल रहा है? When I came here, जब मैं यहाँ आया, स्वयं में कुछ अर्थ नहीं निकल रहा। यहां पर पेच है और CLAUSE को आप बेहतर इस रूप में समझेंगे। तो ये एक मैंने एक हल्का सा हिंट दिया कि when I came here sentence नहीं बन रहा है। जब मैं यहाँ आया तो, तो आगे कुछ, आगे कुछ बात है जो रोक दी गई है, और वो बात क्या है? I saw him. वो बात क्या है? He greeted me. तो सेंटेंस का एक हिस्सा, एक CLAUSE अपने में पूरा अर्थ नहीं बता रहा है, यद्यपि उसमें सब्जेक्ट भी है और वर्ब भी है। इसी चीज को हम आगे पढ़ेंगे, यही CLAUSE है। तो हैविंग अंडरस्टूड इन डिटेल कि CLAUSE क्या है और उसको एग्जाम्पल के माध्यम से थोड़ा सा और हमने समझने की कोशिश की, let us now understand the types of clauses. Clauses के क्या प्रकार हैं, कितने प्रकार के CLAUSE हैं, CLAUSE का जो डिवीजन है वो किस आधार पे है। तो मूलतः दो प्रकार के, the clauses are mainly of two types. Clauses जो हैं वो मुख्य रूप से दो प्रकार के हैं। पहला इंडिपेंडेंट CLAUSE, पहले को क्या बोलते हैं? इंडिपेंडेंट CLAUSE, स्वतंत्र CLAUSE, और दूसरा डिपेंडेंट CLAUSE. तो ये दो टाइप के CLAUSE होते हैं। सोचिए एक बार फिर से, शब्दों से ही आपको पता लग रहा है कि दो टाइप कैसे हैं, क्या होंगे। पहला है स्वतंत्र CLAUSE, स्वतंत्र उपवाक्य, और दूसरा है ऐसा उपवाक्य जो निर्भर है। डिपेंडेंट मतलब निर्भर, डिपेंडेंट होना मतलब निर्भर होना, किसी चीज पर निर्भर होना। तो how many types of clauses? Independent clause and dependent clause. इस, अब चलिए हम इंडिपेंडेंट CLAUSE पे चलते हैं, या हम थोड़ा और जरा समझें। एक उदाहरण मैंने दिया था, when I saw him he greeted me. When I saw him का क्या अर्थ है? क्या ये स्वयं में कंप्लीट है? वैसे तो कंप्लीट है क्योंकि उसमें एक सब्जेक्ट है और एक प्रेडिकेट, एक वर्ब भी है, लेकिन ऐसा लग रहा है कि आगे कुछ छूट रहा है। ये किसी छूटी हुई चीज पे निर्भर है। When I came him जो है वो किसी चीज पर निर्भर है। यही निर्भरता की बात हम डिपेंडेंट CLAUSE और इंडिपेंडेंट CLAUSE को पढ़ते समय समझेंगे। तो डिपेंडेंट CLAUSE करने के पहले चलिए हम समझते हैं कि इंडिपेंडेंट CLAUSE क्या है। इंडिपेंडेंट CLAUSE वो है which functions on its own, number one, जो अपने तई अपने बल पर कंप्लीट वाक्य है और उसका अर्थ निकलता है। जो एक ऐसा वाक्य जो अपने तई अपने बल पर ही स्वतंत्र वाक्य है, पूरा उसका अर्थ निकलता है। आई ग्रीटेड हिम अपने में कंप्लीट है, but when I came here अपने में कंप्लीट है। आपको सोचना है, बार बार सोचिए।
When I came here, कुछ कुछ खाली लग रहा है। अगला सवाल आप पूछोगे, हाँ बोलो ना भाई आगे, तो क्या हुआ? और या मैं केवल बोलूं आई ग्रीटेड हिम, तब क्या होगा? So an independent sentence, an independent clause, not sentence, an independent clause has its own meaning. It is a meaningful sentence. ये एक स्वयं में पूर्ण रूप से अर्थ देता हुआ वाक्य है। और दूसरा, एक सामान्य रेगुलर वाक्य जैसा ये लगता है, कुछ कमी नहीं लगती। यदि दो डिपेंडेंट CLAUSE हों, दो इंडिपेंडेंट CLAUSE हों, in a sentence two independent clauses can be connected. एक वाक्य कई बार ऐसे हम बनाते हैं कि है तो कहने को एक लंबा वाक्य, पर उसको हम दो भागों में बात करते हैं और एंड, बट, सो, और, नॉर, फॉर, यट ऐसे शब्दों से जोड़ते हैं। और, किंतु, परंतु, या, यद्यपि, ऐसे शब्दों से हम दो CLAUSE को जोड़ते हैं, दो उपवाक्यों को जोड़ते हैं। CLAUSE मतलब उपवाक्य। तो ऐसा भी होता है कि दो इंडिपेंडेंट CLAUSE हों जो दोनों अपने अपने तई स्वयं में पूरा मीनिंग देते हों, लेकिन फिर भी उनको जोड़ा गया है एक कनेक्टर से। और वो कनेक्टर्स क्या हैं? यही बट, एंड, किंतु, परंतु, ये सब। एग्जाम्पल, तो इंडिपेंडेंट CLAUSE का एग्जाम्पल क्या होगा? He is a wise man. Complete है सेंटेंस। इससे कुछ अर्थ निकल रहा है? वह एक बुद्धिमान व्यक्ति है, कुछ अर्थ निकल रहा है? यस। जो मुझे कहना है वो बात पूरी स्पष्ट है, क्लियर है, मीनिंगफुल है, मीनिंगफुल है। बहुत जरूरी है समझना कि इसका अर्थ निकल रहा है कि नहीं, कि वह एक बुद्धिमान व्यक्ति है। दूसरा, I like him, मुझे वह पसंद है। क्या ये कहीं पर वाक्य अधूरा लग रहा है? क्या आगे पीछे कुछ कमी लग रही है? नहीं। तो this is also a complete sentence and so a clause by itself a meaningful clause. Can I do it? प्रश्न के साथ, क्या मैं कर सकता हूं? इट मतलब यह। Can I do it? क्या मैं ये कर सकता हूं? कंप्लीट। अगला सवाल आया, अगला उत्तर, do it please, do it please. अब ये do it please में गौर से देखिए, ये ऊपर के वाक्यों से कैसे अलग है। डू इट प्लीज ऊपर के वाक्यों से अलग कैसे है? ऊपर के जो हमने वाक्य किए उसमें वर्ब भी है और सब्जेक्ट भी है। देखिए, समझने की कोशिश करिए। ही सब्जेक्ट है, आई सब्जेक्ट है, कैन यू डू इट में यू सब्जेक्ट है। अब यहां एक वाक्य है डू इट प्लीज, कैसे करो, क्या ये कंप्लीट है? कोई इसका मीनिंग है? बिल्कुल है। इसमें जो यू है, यू डू इट, यू छिपा हुआ है, तो सब्जेक्ट जो है छिपा हुआ है। Subject you is hidden in the, it is hidden in this. I read the whole story, मैं पूरी कहानी पढ़ता हूँ, या I read the whole story. देखिए, रीड का, रीड शब्द का जब हम उसको तीन फॉर्म भर के चलाते हैं तो पहला प्रेजेंट फॉर्म क्या कहलाता है, कैसे उच्चारण होता है? To read, present form. Second form जो है पास्ट, उसमें उसका उच्चारण हो जाता है रेड, आई रेड, जबकि स्पेलिंग वही रहती है। और थर्ड फॉर्म में भी स्पेलिंग वही रहती है आर ई ए डी, लेकिन उच्चारण रहता है read. So read, read, read. अब यहां पे आपको सोचना होगा कि ये आई रीड द स्टोरी है कि आई रेड द स्टोरी है। हम क्या बोलते हैं कि मैं कहानी पढ़ता हूं या मैंने कहानी पढ़ी। सामान्यतया यहां पे होगा आई रेड द स्टोरी. तो कंटेक्स्ट देखकर, कंटेक्स्ट, कंटेक्स्ट मतलब किस संबंध में कहां पे बोला जा रहा है, देखकर हम समझ जाते हैं कि स्पेलिंग एक ही रहते हुए भी यहां पर उच्चारण क्या होगा रीड का, रीड होगा कि रेड होगा। तो अब हम वापस अपने विषय पे आते हैं, CLAUSE पर, उपवाक्य पर। वाक्य क्या है? I read the whole story. ये कंप्लीट लग रहा है? Yes. So this is an independent clause of this sentence is an independent clause. समझने की कोशिश करिए, this sentence is an independent clause. तो ये तो हो गया सिंगल CLAUSE सेंटेंस या वन CLAUSE सेंटेंस। यहां आप देखिए थोड़ा एक नया रूप, दूसरा रूप जिसकी मैं बात कर रहा था ऊपर, मैंने बताया आपको पहले कि कई बार दो इंडिपेंडेंट CLAUSE को कनेक्टर से हम जोड़ देते हैं।
एक सामान्य उदाहरण लीजिए, बगीचे में एक पानी डालने का पाइप है, इस हाथ में एक पाइप है, इस हाथ में एक पाइप है। क्या इस पाइप के बिना ये पाइप अधूरा हो गया क्या? ये पाइप पंद्रह फीट है, ये दस फीट है। क्या इस पाइप को इस पाइप के बिना मैं इसका उपयोग कर सकता हूं? एक पाइप को मैं दूसरे पाइप के बिना इस पाइप का उपयोग कर सकता हूं? दूसरा सवाल, क्या इस पाइप को मैं इस पाइप के बिना उपयोग कर सकता हूं या कुछ कमी हो जाएगी? मैं कर सकता हूं। ये पाइप इंडिपेंडेंट है, ये पाइप इंडिपेंडेंट है, इसको मैं दूसरे बगीचे में उपयोग कर लूं, इसको मैं पहले बगीचे में उपयोग कर लूं, या उल्टा। तो दोनों पाइप हैं, दोनों अपने में पूर्ण हैं और दोनों स्वतंत्र हैं, दोनों इंडिपेंडेंट CLAUSE हैं। यदि मैं CLAUSE की भाषा में, दोनों उपवाक्य हैं, लेकिन इनको मैं जोड़ भी देता हूं जब जरूरत पड़ी तो। तो जोड़ते हैं क्या? पाइप जोड़ सकता है? पाइप को मेरे को, मेरा बगीचा जो है वो 20 फीट है नल से, नल से कितना दूर है? 20 फीट, और पाइप मेरे पास 15 फीट है और एक 10 फीट है। तो मैं दोनों पाइप को जोड़ूं कि तीसरा पाइप खरीदूं? मैं दोनों को जोड़ के अपना काम पूरा कर सकता हूं। जोड़ने का काम जो करेगा वह कहलाता है कनेक्टर। दोनों पाइप को जोड़ने का काम जो करेगा वह कहलाता है कनेक्टर। तो यहाँ दो सेंटेंस हैं, उसको भी कनेक्ट करने के लिए मैंने बताया था, और दोनों सेंटेंस अपने तय इंडिपेंडेंट हैं। ऊपर पहले मैंने उदाहरण दिया था, दो सेंटेंस का इंडिपेंडेंट है, ये अपने में पूर्ण है, ये सेंटेंस अपने में पूर्ण है। चलिए उदाहरण फिर देखते हैं। I want to buy a phone, I want to buy a phone, right? I don't have enough money, I want to buy a phone. ये क्या एक कंप्लीट सेंटेंस है? यस, मैं एक फोन खरीदना चाहता हूं, वाक्य पूरा है। दूसरा वाक्य, I don't have enough money. Enough मतलब पर्याप्त, मेरे पास पर्याप्त पैसा नहीं है। पर्याप्त, ये वाक्य पूर्ण है, बिल्कुल पूर्ण है। अब इन दोनों को जोड़ते हैं एक कनेक्टर से। I want to buy a phone, बीच में ये but I don't have enough money. तो ये एक इंडिपेंडेंट CLAUSE था, ये एक इंडिपेंडेंट CLAUSE था, बीच में कनेक्टर लगा के हमने एक पूरा सेंटेंस कंप्लीट बना दिया।
ये एक इंडिपेंडेंट CLAUSE था, I want to buy phone. ये भी एक इंडिपेंडेंट CLAUSE था, I don't have enough money. बीच में एक कनेक्टर, जैसे पाइप को जोड़ने का कनेक्टर की मैं बात कर रहा था, ऐसे ही मैंने कनेक्टर लगाया। क्या शब्द है लिया कनेक्टर के लिए? बट। तो but is a linking word, जो दोनों सेंटेंस को जोड़ रहा है, लिंकिंग वर्ड, जो दोनों वाक्यों को, जो दोनों इंडिपेंडेंट CLAUSE को जोड़ रहा है, और दो इंडिपेंडेंट CLAUSE को जोड़कर एक पूरा कंप्लीट सेंटेंस, मीनिंगफुल सेंटेंस और बन गया, राइट। चलिए एक और देखें। He went to London and visited the Lords, and visited the Lords. मैं फिर से दोहरा रहा हूं, he went to London and visited the Lords. ये लॉर्ड्स क्या है? L O R D, Lord तो हमने समझा, लॉर्ड बने भगवान, तो क्या भगवान को विजिट किया और वो भी बहुवचन में है, भगवानों को? नहीं भाई, ऐसा नहीं है। लॉर्ड जो है वो इंग्लैंड का एक बहुत प्रसिद्ध लंदन का क्रिकेट मैदान का नाम है, जान रहे हैं? लॉर्ड जो है वो लंदन के एक बहुत प्रसिद्ध क्रिकेट मैदान का नाम है। वह मैदान जिसे हम कह सकते हैं विश्व क्रिकेट का पहला आ, प्रामाणिक मैदान। लॉर्ड में क्रिकेट खेलना बहुत बड़ी बात मानी जाती है। तो चलिए वापस आते हैं। He went to London and visited the Lords. अब यहां पे देखिए, he went to London subject है, क्रिया भी है, वेंट टू लंदन। अब आगे सेंटेंस है विजिटेड द लॉर्ड, तो क्या ये कंप्लीट है? इसमें ये भी कंप्लीट है, ही वहां पे छुपा हुआ है। मैंने आपको पहले बताया था कि कई बार हिडन रहता है। Do it, do it मैंने कहा पूरा करो, तो उसमें क्या छिपा था? Do it please में क्या छुपा था? यू छुपा हुआ था, याद होगा। ऐसे यहां पर क्या छिपा है? He. He visited the Lord, he went to London and he visited the Lord. He को बार बार ना बोल करके एक बार समाप्त कर दिया। और बीच में कनेक्टर कौन सा है? एंड। बीच में कनेक्टर कौन सा है? एंड। तो दो इंडिपेंडेंट वाक्य हो गए, ही वेंट टू लंदन, दूसरा हो गया ही विजिटेड द लॉर्ड्स। तो कनेक्टर से जोड़ा, he went to London and he visited the Lord. बार बार बोलने में कैसा लगता?
राम बहुत अच्छा है और राम बाजार जाने के लिए राजी हो गया है। हम ऐसा बोलते हैं क्या? राम बहुत अच्छा है और वह बाजार जाने के लिए राजी हो गया है। हम राम राम बार बार नाम नहीं लेते, बोलने में अजीब सा लगता, गलत नहीं है पर बोलने में अजीब सा लगता। गलत इसलिए है क्योंकि हम वैसा बोलते नहीं हैं, इसलिए हमें नहीं बोलना चाहिए। तो यहाँ भी ऐसे ही को हटा दिया, डिसअपियर कर दिया, ही को हमने हाइड कर दिया, छुपा दिया। तो दोनों इंडिपेंडेंट हैं, क्लॉजेस हैं, दोनों इंडिपेंडेंट क्लॉजेस। और इस प्रकार ये दो इंडिपेंडेंट CLAUSE को हम कनेक्टर से जोड़े तो एक वो सेंटेंस बन गया।